हेलो एव्रीवन दीप्रिशन चैनल में आपका स्वागत है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह कड़ा है बिल्कुल खराब हो चुका है इसके नग ने कर गए हैं इसके साथ ही मैंने एक नेट का गपड़ा ले लिया है अगर आपके पास नेट नहीं है तो आप अपने टेल पर इस तरह ऐसे लेना है कि जो स्टोन है वो दिखाई ना दे इसी तरह से हमें इसमें पूरे में लपेट लेना है तो चलिए हम इसे लपेट लेते हैं अब देखे हैं में एंड में आ गए हैं इससे तोड़ाव सा बढ़ा कट करेंगे और जो इसका लास्ट का छो रहर है इसे अंदर की तरफ करते वे से कट करेंगे, तकि ऊपर की तरफ ये ना आए अब मैंने सुई धागा ले लिया है सेम कलर में और इसे laundry कर दिया है, चार से पांच लाकी लगाकर आप इसे अच्छी तरह से पक़आ कर दें अब ये दिखें मैंने ले लिया है पतला वाला गोटा ये बहुत ही चीप मिल जाता है एक रुपे मेटर में ये आराम से आपको मिल जाएगा अब नीचे से मैंने गोटे को भी वही परी पका कर दिया है मैंने सुई का दागा कट नहीं किया था अब इसे लपेट लेंगे इसे इस तरह से लपेटेंगे कि जहां से उपर दिखाई देगा वहां से थोड़ा सा स्लाइडली दिखाई देगा आप इसे अपनी चोई से भी लपेट सकते हैं इसे भी आप कट करके लगा सकते हैं तो इससे हमारा थोड़ा गोटा वेस्ट होगा इसलिए मैंने इसमें पूरा ही जितना मेरे पास है उसी को मैं निकाल रही हूँ आपका एक मेटर में ही दो कड़े बन जाएंगे अब एंड में हम आ गए हैं तो यहाँ मैंने गोटे को थोड़ा सा बड़ा कट किया है और फोल्ड करके वही पर हम इसे पका कर देंगे जैसे हमने नीचे का किया था इसे थोड़ा सा आगे पीछे करेंगे ताकि एक ही जगह पर जएदा मोटा मोटा ना हो इसे भी हम कंप्लीट कर लेते हैं अब देखिए यह हमारा ऐसे ही बहुत सुन्दर लग रहा है लेकिन हम इसमें थोड़ा सा शाइनी वर्प करेंगे तो मैंने यह आपे स्टोन ले लिया है और साथ में ले लिया है फैबरी ग्लू इसे हम इसके बीच बीच में एक एक स्टोन लगा देंगे यह स्टोन जल्दी से नहीं निकलते हैं आप इसे दो से तीन दिन सूखने दें उसके बाद में ही यूज करें काफी दिन दोने पर भी इसमें यह स्टोन नहीं निकलेंगे तो आप इसे यूज करके जरूर देखें वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी और वीडियो देखें